आप आप वीडियो है ड्रोन रिमोट ड्रोन के लिए कि ड्रोन के अंदर काफी प्रॉब्लम्स फेस की जाती है और उनका क्या पॉसिबल सिलूशन हो सकता है और उनसे हम कैसे पज सकते हैं और रीजन क्या होने का तो पूरा वीडियो एंट तर दुर देखें आपके जुरूर अगर आप ड्रोन या कोई भी ड्रोन यूस करते हैं उसमें आप मोबाइल डिवाइस लगाते हैं दाकि आप देख सकें उसकी स्क्रीन को कहा पर जा रहा है तो लिए ड्रोन है या लेने वाले हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टन है तो अगर आप नहीं चैनल पर प्लीज सब्सक्राइब कर लें चैनल पर लेका देख लिए तो स्टार करते हैं आज का वीडियो तो बैसिकली काफी प्रॉब्लम्स मैंने सुनी हैं मेरे पास कमेंट्स आते हैं इमेल आते हैं उसमें कहा जाता है कि हमारी ड्रोन की बैटरी खराब होगी या कुछ प्रॉब्लम्स दे रही है प्रॉब्लम्स कैसी होती है कि ड्रेन बहुत जल्दी हो रही है जब नया ड्रोन लिया था तब वो प्रॉब्लम नहीं थी लेकिन अब वो ड्रेन बहुत जल्दी होने लगी है तो यह सबसे बड़ा प्रॉब्लम फेस की आती है और उसके कुछ द कि अखेला आपको रिमोट कोई देगा नहीं और इसकी बैटरी रिप्लेस होगी और बाहर भी इवन डीजिए में बहुत मुश्किल से बैटरी रिप्लेस की जाती है रिमोट कंट्रोल की स्पेशली तो इसको ध्यान से रखना बहुत ही जरूरी है क्योंकि अगर आपका रिमो लेकिन अब यह बहुत जल्दी होता है इसका कारण किया है इसका कारण मैं आपको बताऊंगा दो तरह से सबसे पहले आप नोट कीजिए कि आपकी डिवाइस मनलब जो मुबाइल आप इसके अंदर लगाते हैं जिनको नहीं बता जो ड्रोन के जो में मिलता है इसमें हमें पर इसको खोल के यहां पर मुबाइल डिवाइस लगानी पड़ती है तो जैसे मोबाइल डिवाइस यहां लगती है और फिर वह सारा वेजिन जो ड्रोन में अमें होता है वहम इसमें देख पाते हैं उसको से आपने कौन सा आपका इसमें डिज्या की अप है अब एक होता ह के अंदर जो आप यूटलाइज करें तो आप एपल वाला फोन यूज करें इसका कारण है टेक्निकल रीजन है वो है यह कि आई यूएस डिवाइस के उपर हमारे पास यह ऑप्शन होती है जब हम इसको साथ कनेट करते हैं थ्रू यूएस भी तब एक आप्शन आती है सिरफ हम आई यूएस में यानि या इ concealer साथ चार्ज खरवाना या नहीं हमने अपना आई फोन इसकी बैटरी से चार्ज नहीं करवाना जस्त हमने Connection बनाना है और इसकी वज़य से आपका रिमोट की battery यह प्रॉब्लम उनी के पास पाई जाती है क्यों अगर आप एक एंड्रोइट डिवाइस यूज करते हैं तो वह क्या होता है जैसी आप उसमें प्लग करेंगे वह कनेक्शन तो बनाएगा लेकिन साथ के साथ चार्ज होना शुरू हो जाता और जब चार्ज होगा वह इदर की वैटरी पीएगा ठीक है तो इस तरह से अगर आप उड़ाते रहें ड्रोन तो आपकी इसकी लाइफ बहुत जल्दी घत्म हो जाएगी तो यह है एपल नहीं है जैसे मोस्टली यूजर के पास एंड्रोड की काफी ज्यादा पॉपॉलेशन है हमारे देश में और तो उसके लिए क्या सिलूशन है उसके सिलूशन यह है सबसे पहली बात अपने एंड्रोड डिवाइस को फुल चार्ज करके ही अपने रिमोट में लगा जाए नहीं कि इसने चार्ज करेंगे चार्ज तो हो गई और अगर आपका चार्ज प्ल नहीं है 40% चार्ण चार्ज और आपने लगा दिया भी फास्ट चार्ज भी हो जाएक तो उससे क्या होता आपकी रिमोट की बैटरी बहुत जल्दी वह पीता है तो जल्दी जाती है क्या है एंड्रोइड यूसर कैसे बचे इस प्रॉब्लम से सबसे बड़ा कि आप फोन चार्ज करके लगाएं इसमें नंबर दो अगर आपके फोन में फास्ट चार्जिंग है तो जब आप इसमें लगाएं तो उसको आफ कर दें प्लीज अगर आप ये दोनों चीज़ें फॉलोग कर लेंगे तो आपके एंड्रोइड डिवैसे में भी रिमोट की बैटरी की प्रॉब्लम नहीं आएंगी अब तीसरा मैं लास्ट सेक्शन आफ वीडियो में आता हूं कि पता कैस जले की प्रॉब्लम आ रहा है एक तो आपको लगा है कि ट्रेन जल्दी हो रही दूसरा हीट अप होता है जब आपकी बैटरी चूजता है ना फोन तो रिमोट का रिमोट जो है बहुत गरम होता है तो उससे आपको अंदाजा लग सकता है कि आपकी बैटरी में प्रॉब्लम आने वाली है तब ही सतरक हो जाएं और यह वीडियो अगर आप देखी लेते हैं तो इसके बाद अगर आपने ड्रोन आने तो आपको पता लग ग अगर तो प्लीज सब्सक्राइब करें और इसके लावा कोई भी आपका सवाल है तो जरूर कमेंट बॉक्स में लिख्या कीजिए उससे हमें आइडिय लगता है कि हैं कि हमारी मेरे सब्सक्राइबर्स किस चीज़ के बारे में जानना चाहते हैं तो ओप everything is fine at your end and thank you very much जैमत झाहते हैं